Radio city आप देख रहे हैं, मैं RJ Himanshu और मेरे साथ और ये है radio city का Trending Masala, जहां पर हम आपको लेटेस्ट ट्रेंड्स के बारे में बताते हैं।
आरजेसीपी Sandy.
सोशल मीडिया पर किन मुद्दों की बात हो रही है, चाहे वो एक्स प्लेटफॉर्म हो, इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, हर जगह पर लोग किसके बारे में बातें कर रहे हैं। और यकीन मानिए आज ढेर सारे मुद्दों पर बातें हो रही है। Sandy, सही कहा ना मैंने?
हम्म बिल्कुल। और सबसे पहले बात करें भाई, जिन दवाइयों से हम ठीक होते हैं, हमें बुखार हो जाता है, हम सोचते हैं कि यार चलो ये दवाई खा ली अब हम ठीक हो जाएंगे, बट अगर वही बीमार दवाइयाँ बीमार हो जाए तो फिर क्या करेंगे हम?
ऐसी दवा जो हमने बचपन से सिर्फ वो दवा सबने सुनी होगी, पैरासीटामोल, और उसके साथ टोटल 53 मेडिसिन्स वो टेस्ट में पास नहीं हो पाई हैं।
हाँ। हम्म।
ऐसे में अगर आप Sandy किसी के भी घर में जाए ना, और कुछ मिले ना मिले, पैरासीटामोल की दवाई ज़रूर मिलेगी, और वो दवाई अब टेस्ट में पास नहीं हुई है।
हम्म। ऐसा बहुत सही बात है।
आ, भाई ये काफ़ी चिंता का विषय है। और एक चीज़ मैं सोच रहा था कि एक और दवाई पर बैन लगना चाहिए, वही बाबू अब सब ठीक हो जाएगा।
हम्म। कौन सी?
<laughs> खैर ये बात नहीं, ये पैरा हैशटैग पैरासीटामोल ये सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है और इसके साथ जो मेडिसिन ट्रेंड कर रही हैं, टोटल आपको फिर बता दूं एक बार कि 53 मेडिसिन जो टेस्ट में पास नहीं हो पाई हैं।
हाँ।
इस कारण ये जो मुद्दा है, आज ना मेरे मम्मी भी सुबह जब मैं उठा ना तो उन्होंने सबसे पहली खबर यही देखी सोशल मीडिया पर, ओ पैरासीटामोल बैन हो गई है, है ना।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। <laughs> हाँ।
तो आप ये सोचिए कि अगर घर में बातें हो रही है, it means कि सोशल मीडिया पर यह मुद्दा कितना बड़ा है।
हम्म और इस दवाइयों के अंदर जो 53 दवाइयां हैं, इसके अंदर बीपी की गोलियां हैं, इसके अंदर शुगर की हैं, विटामिन्स की हैं, तो क्या करें अब भाई, क्या करें? मिलावट का जमाना हो रहा है बिल्कुल।
बिल्कुल शुगर, ब्लड प्रेशर, बीपी, और ये खबर सुनकर ना शुगर बीपी और बढ़ गया होगा कईयों का।
हम्म।
<laughs> सो भाई रहम कीजिए, जिनके ऊपर लोग डिपेंड हैं। आजकल हर घर में शुगर का मरीज नहीं तो बीपी का मरीज ये है ही है।
हम्म।
और <laughs> ये खबर सुन के भाई बीपी शुगर I hope कि नहीं बढ़ा होगा सबका। और हम रिक्वेस्ट करते हैं अथॉरिटीज से कि भाई थोड़ा सा हमारी सेहत पर इस तौर से ध्यान दीजिए। इसके बाद
हम्म। इसके बाद बात करें भी हैशटैग रेड अलर्ट बिल्कुल जारी हुआ है मुंबई और पुणे के लिए, क्योंकि वहां पर बहुत बारिश हो रही है और हैवी रेन है, जहां पर बोल दिया गया है भाई सरकार की तरफ से भी और मौसम विभाग की तरफ से कि ज़्यादा ज़रूरी है घर से बाहर निकलिए, नहीं तो फिर घर पर ही, क्योंकि पानी पानी पूरे शहर बिल्कुल हो रखे हैं।
पानी पानी हो गया। और इधर पंजाब में भी हम सोच रहे थे कि बारिश के बाद ना सीधी सर्दियां आएंगी, बट फिर गर्मी शुरू हो गई है।
हम्म।
इधर थोड़ा सा उल्टा चल रहा है, इधर <laughs> कई इलाकों में हीट वेव भी चल रही है।
हम्म।
36 37 डिग्री टेम्परेचर पंजाब में इस वक्त है। और मौसम विभाग का कहना तो है विभाग का कि बारिश यहाँ पर भी होगी, फिर एकदम से मौसम चेंज होगा, बट I think कोई टेक्निकल फॉल्ट पड़ गया है ऊपर, है ना?
हम्म। हम्म लगता है।
तो <laughs> क्योंकि मौसम विभाग का एक मेरे को ये यकीन नहीं आता Sandy, जब वो कहते हैं ना कि अब भयंकर बारिश होगी, मैं हमारे पंजाब की बात कर रहा हूँ, तब भाई धूप निकली होती है, और जब कहते हैं कि भाई धूप निकलेगी तब पता नहीं कहाँ से बारिश आ जाती है।
हम्म सही बात है।
<laughs> सो कुदरत के ऊपर टेक्निक भी कई बार फेल हो जाती है। सो ये हैशटैग रेड अलर्ट, हम प्रे करते हैं कि कोई भी जान माल का कहीं भी नुकसान ना हो जहाँ पर भारी भारी बारिश हो रही है।
हम्म बिल्कुल। हैशटैग डॉक्टर Manmohan Singh, हमारे देश के पहले सिख प्राइम मिनिस्टर, और आज उनका बर्थडे है।
जी,
सो radio city की तरफ से और पूरे भारत की तरफ से उनको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं।
बहुत बहुत अच्छे प्रधानमंत्री और बहुत अच्छे अर्थशास्त्री हमारे देश के वो रहे हैं। सो उनको पूरे भारतवासियों की तरफ से, radio city की पूरी टीम की तरफ से जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। Hashtag Sardar Manmohan Singh, hashtag Manmohan Singh ji, ये ट्रेंड सोशल मीडिया पर इस वक्त टॉप कर रहा है।
बाकी अब चलते हैं क्रिकेट की तरफ, तो हैशटैग India vs Bangladesh, तो भाई हो सकता है कि इस बार Bangladesh कुछ उलटफेर करने की कोशिश करे।
कोशिश ही करेगा, होगा नहीं, क्योंकि भारत बहुत अच्छी फॉर्म में है।
हम्म अच्छा।
पहला टेस्ट मैच भारत ने चार दिनों में जीत लिया था, 515 रन का टारगेट दिया था Bangladesh को, और पहले लगा था कि Bangladesh शायद कुछ फाइट देगा, क्योंकि शुरुआत Bangladesh ने बहुत अच्छी की थी, गेंदबाजी अच्छी की थी, 144 पर भारत की छः विकेटें आउट कर दी थी फर्स्ट इनिंग्स में, पर उसके बाद भारतीय बल्लेबाजों ने वापसी की, अश्विन ने वापसी की एज एन बल्लेबाज, एज एन गेंदबाज, और भारत ने आसानी से Bangladesh को पहला टेस्ट मैच हराया।
हम्म हम्म हम्म
और अब कल दूसरा टेस्ट मैच शुरू होने जा रहा है कानपुर में। आ, इसके साथ ना Sandy मैं एक चीज़ और बताऊंगा कि हैशटैग विराट कोहली भी ट्रेंड कर रहे हैं।
हम्म अच्छा।
पता क्यों?
हम्म
आ, वो इसलिए क्योंकि जब वो होटल में गए तो स्टाफ welcome करता है उनका, तो किसी ने बुके पकड़ाया।
हम्म हम्म
और अब देखो इस चीज़ को देखने के दो एस्पेक्ट हैं।
हम्म
अगर आप पॉजिटिव देखना चाहते हो आपको वो चीज़ पॉजिटिव लगेगी, अगर नेगेटिव देखना चाहते हो तो नेगेटिव लगेगी।
हम्म हम्म
बुके पकड़ाया विराट कोहली को, तो एक स्टाफ मेंबर आया, उसने आगे हाथ किया विराट कोहली के हाथ मिलाने के लिए, तो विराट कोहली ने कहा भाई मेरे दो ही हाथ हैं, तो इतना कह, क्योंकि उन्होंने दोनों हाथों से बुके पकड़ा हुआ था, इतना कह के वो निकल गए और वो बंदा उसका हाथ ऐसे ही रह गया।
हम्म
तो जो तो विराट कोहली के अगेंस्ट रहते हैं वो कह रहे हैं कि भाई इसमें कितना एटीट्यूड है, दो ही हाथ है तो तू किसी को बुके पकड़ा देता है, एटलीस्ट उससे हैंड शेक करके फिर आगे जाता।
हम्म
एक आस्पेक्ट ये है, और दूसरा आस्पेक्ट कह रहे हैं भाई इतनी जल्दी में होते हैं, सिक्योरिटी रीजंस होते हैं, उसको जेन्युइनली उसके हाथ में बुके था, उसने पकड़ा उस, और उसने आराम से कहा कि भाई मेरे दो ही हाथ हैं, और इतना कहकर वो जल्दी से निकल गया।
सही बात। हम्म
सो ये अपने ऊपर डिपेंड है। आपका क्या कहना है Sandy साहब इसमें?
मेरा ये कहना है कि भाई देखिए, हाथ अगर मिलाना ज़रूरी नहीं होता, बल्कि यह कि अगर उस बंदे ने बोला कि रिस्पेक्ट, बल्कि उसने आपसे बातचीत की, बोला भी उसने भाई कि मेरे दो ही हाथ हैं, तो वो इसलिए कि वो चाहते थे मिलाना, पर उनके हाथ जो थे वो बिल्कुल बिजी थे उस वक्त, तो हो सकता है।
और बहुत बड़ा नाम है विराट कोहली, बहुत सारे कंसर्न्स होते हैं, आपने होटल रूम में जाना है, प्रैक्टिस करनी है, दिमाग में बहुत कुछ चलता है, इतना बड़ा मैच।
हम्म
तो मेरे हिसाब से इस चीज़ को इतना इतना इतनी हाइप नहीं क्रिएट करनी चाहिए। बट हैशटैग विराट कोहली, उनकी ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। बाकी back to India versus Bangladesh, कल से टेस्ट मैच शुरू होने जा रहे हैं, दूसरा टेस्ट मैच, ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का ये हिस्सा होगा ये मैच भी।
हम्म
अगर भारत जीतता है तो उसके बाद भारत फिर अगले महीने न्यूजीलैंड के साथ खेलेगा और भारत पॉइंट्स टेबल के टॉप पर हैं वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के।
हम्म। और साथ ही Bangladesh से बात करें भाई, हैशटैग शाकिब उल हसन ट्रेंड कर रहे हैं क्योंकि वो ले रहे हैं रिटायरमेंट टेस्ट क्रिकेट से।
उन्होंने कहा है कि मीरपुर में उनके देश में जब दक्षिण अफ्रीका के अगेंस्ट टेस्ट मैच होगा, वो टेस्ट मैच उनका आखिरी टेस्ट मैच होगा।
हम्म। हम्म।
सो शाकिब अल हसन जो अपने अग्रेसिव बिहेवियर के लिए जाने जाते हैं, लड़ पड़ते हैं, विकेटें उखाड़ देते हैं, एम्पायर से लड़ने चल जाते हैं, प्लेयर से लड़ने चल जाते हैं, ऑफ the field भी उनकी लड़ाई झगड़े की वीडियोस वायरल होती हैं।
जाने जाते हैं। हम्म।
सो उनको उनके इस मिले जुले क्रिकेटिंग करियर के लिए बहुत बहुत बधाई और बेस्ट विशेष है उनके फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के लिए।
और चलते हैं अब आगे, हैशटैग जिगरा जिगरा जिगरा। अच्छा लगा ट्रेलर आपको?
यार क्या ट्रेलर है यार, मतलब बड़ा इंटेंस है।
हम्म।
आ, आलिया भट्ट जो शुरू से ही अपनी एक्टिंग के लिए जानी जाती है भाई, आ, हर पिक्चर में अलग अलग किरदार होता है उनका, और इस पिक्चर में भी आ, कहीं ना कहीं हल्का सा गली बॉय में जैसा उनका मार धाड़ वाला था ना, और इसमें वो उसमें था अपने लवर के लिए और इसमें अपने भाई के लिए।
हम्म। माधुर आप लगा है।
अब कहानी पूरी क्या है वो हम यहाँ पर रिवील नहीं करेंगे, बट बड़ा इंटेंस कैरेक्टर है, फाइट वाला है।
हम्म।
हमें लगा था कि जैसे कोई एक बंदा होता है ना, सभी जाता है, हाँ मिशन पर जाता है, बंदूकें लेकर मार धाड़ चाकू सब के साथ।
हम्म। हम्म। वो मुझे लगता है कि फीमेल तारा सिंह बन रही है। <laughs>
तो जैसे इसका गाना पहले रिलीज़ हुआ था ना दिलजीत दोसांझ का चल कुड़िए, तब लगा नहीं था कि यार जब ट्रेलर आएगा आलिया भट्ट इतनी खतरनाक दिखेंगी, है ना।
हम्म। कुड़िए, हाँ। सही बात है।
सो ये हैशटैग जिगरा सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं हैशटैग आलिया भट्ट के साथ।
और चलते हैं hashtag world environment health day, और ये आज ट्रेंड कर रहा है इसलिए क्योंकि आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे है। देखिए, एनवायरनमेंट और हेल्थ ये दोनों चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारी ज़िंदगी के अंदर। एनवायरनमेंट ठीक होगा, हमारी हेल्थ ठीक होगी। अगर हेल्थ ठीक रहेगी, हमारा जहन ठीक रहेगा, तो हम लापरवाही नहीं बरतेंगे तो एनवायरनमेंट ठीक रहेगा। फिलहाल जो लोग सोचते हैं भाई कि एनवायरनमेंट को ठीक रखना है, हम सोचते हैं भाई एनवायरनमेंट को कैसे बचाना है, तो जानते भी हैं पर वो काम नहीं करते, है ना। तो ये है कि भाई अपने आसपास एक पेड़ ज़रूर लगाएं जिससे एनवायरनमेंट ठीक रहेगा और हमारी हेल्थ भी ठीक रहेगी।
पेड़ लगाने से ना Sandy, मुझको ना, मैंने फिफ्थ क्लास में एक पोइट्री बोली थी, मुझे अभी तक याद है।
हम्म। हम्म। हाँ, हो जाए।
वो थी कि वन संपदा काटते जाते रेगिस्तान बनाने वाले, प्रकृति को धोखा देते हैं अपना लाभ कमाने वाले, नंगी धरती पुकारती है हरियाली की चादर लाएं, बूंद बूंद से घड़ा भरेगा हम भी अपना फर्ज निभाए, आओ हम सब पेड़ लगाएं, आओ हम सब पेड़ लगाएं।
हम्म। वाह। हम्म, वाह वाह, क्या बात है। पेड़ के पीछे छुप छुप के प्यार करने वालों, पेड़ भी लगाओ, <laughs> पेड़ भी लगाओ, बड़ा जरूरी है। ओके, फिलहाल चलते हैं हैशटैग भूल भुलैया three.
Three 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 Diwali पर रिलीज हो गया और उसका ऑफिशियल टीजर पोस्टर रिलीज हो चुका है। इसमें रिवील किया गया है कि तृप्ति दिमरी, विद्या बालन और कार्तिक आर्यन इस फिल्म का मेन हिस्सा होंगे।
हम्म।
यानी कि दिवाली के दिन, दिवाली के आसपास आप डरने के लिए तैयार हो जाएं।
एंड साथ के साथ फटाफट चलते हैं भाई हैशटैग रणवीर अलाहाबादी। हम्म उनका
और भाई वो जो वायरल है बंदा सोशल मीडिया पर अपने पॉडकास्ट के ज़रिए, अपने इंटरव्यूज़ के ज़रिए, उनका जो यूट्यूब अकाउंट है वो हैक हो गया है और उस पर आई थिंक किसी ने टेस्ला लिख दिया।
हम्म हैक हो गया।
सो भाई आजकल वही बात है Sandy साहब, ज़्यादा फेमस होना भी ना <laughs> सिर दर्द ही बढ़ा देता है।
अच्छा। हम्म। सही बात है।
आजकल चोरियां ऐसे नहीं होती कि कोई किसी के घर में जाकर पैसे चुरा कर ले आया, किसी की जेब काट ली।
हम्म।
आजकल अकाउंट्स हैक हो रहे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो आपके बैंक अकाउंट्स हो। सो बहुत बहुत ध्यान रखें इन चीज़ों का। कोई भी आपको लिंक आए, कोई भी चीज़ आए, किसी का भी आए, आप उस पर क्लिक मत कीजिए।
मत कीजिए।
फिलहाल आज के लिए इतना ही। ये है radio city का Trending Masala. आपको कैसा लगा है आज का Trending Masala, आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। दीजिए इजाज़त, मैं RJ Himanshu और मेरे साथ देखते रहिए radio city, रग रग में दौड़े सिटी।
RJ Sandy, रग रग में दौड़े सिटी।